आज हम बनाएंगे मसालेदार तवा पनीर बुर्जी, स्टिट स्टााईल पनीर बूर्जी रेसिबी, ठीक है बड़ा तवा तो नहीं है लेकिन मैं पैन में ही बताऊंगे किस तरह से ये बहुत ही स्वाधिष्ट गजब टेस्ट आता है तो दीखिए मैं किस तरह से ये बना तो यहां पर मैं इस पैन बैठा दी हूं अब बड़ा तवा होगा तो वो भी ले लेना और एक टेवल स्पूल यह अमुल बटर डाल देना मेरा आधा था जमा हुआ इसलिए मैं डाल रही हूं ठीक है यह है अमुल बटर एक चमच या दो चमच डाल देना फिर एक दो चमच ओल अगर आपको पसंद नहीं है तो बटर स्किप कर देना यहां पर मैंने तीन मीडियम साइज के ओन्यान को ऐसे बारिक बारिक काट लिया था और आधा केपसीकम को काट ली थी दोनों में में मेक्स करकर ढाल रही हूं और इसे थोड़ी दर से इसे में साटे करेंगे उसी में ही एक दो हरी मिर्च तिखा वाला हो तो आप डाल देन में बिना तिखा वाला डाली हूँ तिन हरी मिर्च ठीक है तो यह सब डाल का पूरा सौफ्ट होने तक दो तिन मिनट इसको मीडियम फ्लेम में में भून रही हूँ स्ट्रीट स्टाइल में क्या बड़ा तवा बैठा देते हैं और इसमें इस तरह पूरा फैला कर सब पकाते रहते हैं और हमारे घर पे तो इतना बड़ा तवा नहीं रहता है तो मैं यह पेन में आपको बता रही हूँ तो इस तरह देखिए पूरा मैं भी किनारे से साइड कर तो आधा इंच अद्रक ले लेना और इसी को सबको ग्रेट कर देना नहीं तो आप पेस्ट भी डाल सकते हो ठीक है तो इस तरह मैंने ग्रेट करके डाल दिया है अद्रक लसन को भी और सभी को अच्छे से पूरा मिक्स करके भी मैं फ्राइ कर रही हूं एकदम मस्त लगता है हाँ बना कर देख तो सारा इस तरह पूरा हलका ब्राउने से हो चुका है ओनियान और अथ्रक लसन और कैप्सिकुम भी पूरा जब भुन जाएगा हलका ब्राउन हो जाएगा तो हम 10 टमाट डाल देगे आप दो टमाट भी फ्राइ करके से मतला भूनते रहेंगे अच्छेते सॉफ्ट होने तक टमाटर आप ज्यादा भी ले सकते हों मैं दो टमाटर ली हूं चोटे चोटे तब इसी टाइम हम हल्दी पाउडर डाल देंगे ताकि कलर अच्छा है आधा चम्माच में हल्दी पाउडर डाली हूं और बिना तीखा वाल कस्मीरी लाल मिर्च पाउडर रगा थोड़े से धनिया पथा एक टेबल स्पून धनिया पथा तो फिर सभी को मेक्स करके अब हम इसे ढख कर पूरा 4-5 मिनट सॉफ्ट होने तक फ्राइब करेंगे कि नारो से जब तक तल नहीं चुड़ता है तो पूरा मैं मेडियम फ्लेम में पूरा फ्राइ कर रही हूं मेरा हो चुका है अच्छी तरह से इसकी भुनाई हो चुकी है अब इसमें गरम पानी थोड़ा डाल देंगे और ढखकर पकाएंगे बिना अगर नहीं पका होगा तो भी अब ढखकर पका सकते हो टॉमाटर साफ्ट होने तक तो इसी टाइम में थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल रही हूँ आधा टीस्पून धनिया पाउडर थोड़े से तीकी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ और ये है भुना हुआ बेसन है और बीच में मैं डाली हूँ पाव भाजी मसाला एक चमच ठीक है और एक चमच य पूरा तो भी टमाटर सॉफ्ट हो चुका था फिर गरम पानी आधा कप भी डाल देंगे ताके और सॉफ्ट हो जाए ठीक है और ढग कर दो तीन मिनट इसे पकाएंगे इस तर आप करके देखिए बहुत टेस्ट याएगा मतला बहुत टेस्ट लगेगा इतनी स्वादिस्ट बन दी है पुछो मत फिर मैं नमक भी स्वादानुसार देखकर डाल दी हूँ पूरा नमक मतला जितना पनीर जैस सड़ हाईसोग्रम पनीर लिए होंगे एक पैकेट तो उसे देखकर पूरा हम नमक भी डाल देंगे आपको पता नहीं चलेगा जो जितना अभी ही सब डाले हैं करी को देखकर अतना सब अभी नमक मतला देखकर नमक स्वादानुसार डाल देंगे और इसे बस ही कुबाल आने तक वेट करेंगे पहले तो पूरा अच्छे से ओईल सेपरेट होने तक पका चुके थे अभी फिर से मैं गरम पानी डाली हो आधा कप और इसे भी पूरा भी ढखकर पूरा ओईल सेपरेट होने तक देखिए इस तरह पूरा ऐसे बबल साएंगे किनारों से ओईल चुटने लगेगा तो फिर यह हम इतना अच्छा मतला भूनेंगे इस तरह से फिर यह जो ग्रेट करके रखे हैं पनीर अधाई 100 ग्राम इसारा भी डाल देंगे तो मैं आपको बता रहे हूं देखिए कुछ इस तरह से होना चाहिए पहले एकदम ठीक हो गया था तो बीच में मैंने फिर से आधा कप टोटल मुझे एक कप पानी लगा है तभी सारा भी डाल देंगे पनीर और इसे पूरा भी मिक्स करेंगे मसाले के साथ इतना इजी है इतना टेस्टी लगता आप बना कर दिखिएगा एक बर आप यह ग्रेट भी कर सकते हो पनीर को नहीं तो हाथों से चोटी-चोटी पूरा यह एक पेकेट 800 ग्राम है तो सभी को मैंने पूरा अच्छे से मिक्स कर दिया और मार्केट में जाड़ा लिक्विड जीसा कैसे दिखाई देता है तो और फोड़ा हम गरम पानी आधा कप डालेंगे यह भी हुआ ना मसाले दार तवा पनीर बुर्जी क्योंकि घर तो इतना बड़ा नहीं रहता है तो इसी पैन में मैं आपको करके बताई हूं कि इसी तरह स्टेट स्टाइल में करते हैं तो आधा कव गरम पानी मैंने फिर से डाला है स्किप हो गया तो इस तरह आप ऐसे लिक्विड टाइप का बना सकते हो ठीक है बहुत ही टेस्टी साला एवरेस्ट किचन किंग मसाला एक चमच डाल दी हूं बस और कुछ नहीं डालना है फिर थोड़ा सा धनिया पता होगा वो अभी लास्ट में डाल देंगे तो एक बार सभी को मैं मिक्स कर रही हूं और दो मिनट पूर अच्छे से पका लोंगे बस इतना ही आपको भी घर के जितने मेंबर को देना है सर्व कर दीजिए और 2-3 चमच कढाई में मतला तवे में रख दीजिए ताकि हम अब मैं दूसरे उसमें भी निकालूंगी वाटी में क्योंकि भी ज्यादा ये हो चाहेगा तो 2-3 चमच हम तवे में रखेंगे ताकि ये पाव है तो इस तरह पूरा मसाले से लोट फोट होना चाहिए पाव अगर आपको और कम लगेगा तो और एक टेबल स्पून आप इसमें अगर आपको पसंद है ज्यादा बटर तो बटर डाल देना नहीं तो तेल डाल कर भी कर सकते हो मैंने एक चमच बटर डाला है मेरे बच्चे क को ज्यादा पसंद है और इसमें मेल्ट कर दी हां और इसमें अलट पलट कर यह पाव क अच्छी तरह से मसालों के साथ पूरा फ्राइ कर लेंगे बस सर्फ करेंगे गर्मा गरम यह पनिर बुर्जी स्ट्रिट स्टाइल आप घर पर खाईए तो कुछ इस तरह इसे भी पू तो इस तरह आप घर पर बना कर इसे खाईए बहुत अच्छा लगीगा तब मैं पूरा फाइनल हो चुका है अब मैं सर्फ कर रही हूँ आपको बहुत पसंद आएगा इस तरह आप बना कर दीखिए बस पाव हजी मसाला होना चाहिए और किचन किंग मसाला यह दो चीज आ अनन्द लीजिए ठीक है तो यह मैं भी सर्फ कर रही हूँ अगर पसंद आए तो लाइक करिए शेर करिए और कमेंट करिए और बैल आइकन को प्रेस कर देना ताकि मेरा नेक्स्ट वीडियो आप तक तुरंत पहुंचे उसका नोटिफिकेशन ठीक है फ्रेंड्स और उपर आइकन बटन को भी इसे प्रेस कर देना तो मेरा नेक्स्ट वीडियो आपको मालूम पढ़ जाएगा तो देखिए कि इस तरह मसालेदार पनीरतवा बुर्जी रेडी हो गया है आप भी इस तरह घर पर बना कर खाईए और अच्छी सी प्यारी सी कमेंट कर देना आपका कैस लाइक कर देना और सेयर वी कर देना अपने फ्रेंड लोगो तो देखिए कितने मसालेदार पाव हुए हैं पूर एकदाम सौफ्ट सौफ्ट हुए हैं और इस तरह आप बुर्जी के साथ यह पनीर बुर्जी के साथ खाईए और सेहत मंद रहिए यह बुर्जी पाव तरह घर पर बनाईए और खाईए बहुत इस्वादिष्ट लगती है सब्सक्राइब माइ चैनल कमेंट एंड लाइक ओके फ्रेंड्स बाइबाइ